Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे junior office assistant IT की परीक्षा जो आयोजित होने जा रही है। 2021 तक अनुमान है कि ये परीक्षा आयोजित होगी। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा करीब सत्रह सौ छप्पन पदों के लिए आवेदन मांगे हैं, जिसके लिए जो तिथि है 14 नवंबर 2020 तक बढ़ा भी दी गई है। हमारी टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है JOA it की परीक्षा के लिए सिलेबस, स्ट्रेटेजी और सक्सेस ट्रिपल एस के माध्यम से हम अध्ययन करेंगे। साठ लेक्चर हमारी टीम के द्वारा बनाए गए हैं। हर रोज़ आपको एक लेक्चर उपलब्ध करवाने का हमारा प्रयास रहेगा, या हो सकता है जैसे आपको कोई ज़्यादा बड़ा लेक्चर होगा तो एक दिन छोड़ के हम आप लोगों के लिए लेक्चर्स लेके आएंगे। इस सीरीज़ में दस हज़ार क्वेश्चन बैंक हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। आपको बताना है कि साय पाँच से सात बजे के बीच में कौन सा टाइम आपके लिए सूटेबल है, जिस टाइम में हम ये वीडियो अपलोड करें और आपके लिए उपयोगी साबित हो। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, सिलेबस के ऊपर जाएंगे, स्ट्रेटेजी के ऊपर जाएंगे, तो सक्सेस आपको कैसे मिलेगी। जितनी बड़ी आपकी तैयारी होगी उतनी ही बड़ी आपको सक्सेस होगी। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने हमें ये सिखा दिया है कि हिमाचल प्रदेश सरकार में सरकारी नौकरी लेने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। बहुत से अभ्यर्थी रात दिन एक करके इस परीक्षा की तैयारी में जुटे हैं। उन्हें सही मार्गदर्शन मार्गदर्शन देने के लिए हमारी टीम के द्वारा कुछ बुक्स भी बनाई गई है और यहाँ पर आप लोगों के लिए निःशुल्क में कोचिंग उपलब्ध करवाने का प्रयास रहेगा। यदि आपको अब की बार JOA it की परीक्षा पार करनी है तो आपको सिर्फ एक छोटा सा काम करना है। हमारे जितने भी वीडियोस है Elite Study प्लेटफॉर्म के अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने होंगे और हमारे जो सब्सक्राइबर का थोड़ा सा सीमित है उस दायरे को आपको आगे बढ़ाना होगा। ये कोचिंग आपको निःशुल्क में रहेगी। साठ लेक्चर्स हमारी टीम आपके लिए लेकर आएगी। क्या क्या होगा सबसे पहले आपको बता दे बता दें। यहाँ पर सबसे पहले आपको ले चलते हैं इस परीक्षा के जो स्तर है, किस तरह से आपको JOA it आप बन सकते हैं उसके ऊपर आपको लेके चलेंगे। ठीक है जी। पहले आप कितने पढ़े लिखे होने चाहिए JOA it पढ़ने के लिए, सिंपल शब्दों में याद रखिए, यदि आप बारहवीं पास है, किसी भी तरह की कोई परसेंटेज यहाँ पे जरूरी नहीं है। यदि आपने बारहवीं पास की है हिमाचल प्रदेश के किसी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, तो आप हिमाचल प्रदेश सरकार के सत्रह सौ छप्पन पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चौदह नवंबर दो हज़ार बीस उसकी अभी तक की लास्ट डेट है। आगे बढ़ती है क्या होता है ये किसी को पता नहीं है। यदि आप प्लस टू पास नहीं है तो आपने मैट्रिकुलेशन किया होना चाहिए, साथ में आपने आईटीआई किया है, आईटीआई आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में होना चाहिए, या फिर आपने आईटीएस की पढ़ाई की है तब भी आप एलिजिबल है, यानी नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक जो आईटीएस सब्जेक्ट लगा है तब भी आप लोग यहाँ पे इसके लिए आवेदन कर सकते हो। ठीक है जी। यदि आपने ये भी क्वालिफिकेशन आप पूरी नहीं करते हैं तो आपके पास यदि तीन साल का आपने पॉलिटेक्निक से कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग की है या कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा किया है या डिप्लोमा IT में भी किया है तब भी आप यहाँ पे एलिजिबल है इन वैकेंसीज के लिए। तो आपको ये समझ आ गया। नौकरी कैसे मिलेगी आपको, JOA it बनना है तो आपको मैं बता दूं, ये हिमाचल प्रदेश सरकार की सरकारी नौकरी है। अभी तक तीन वर्ष का कॉन्ट्रैक्ट का पीरियड रहता है जिसमें दस हज़ार के आसपास तनख्वाह दी जाती है, लेकिन जब तक आपकी ये नौकरी लगेगी, हिमाचल प्रदेश के बहुत से जो गवर्नमेंट जॉब्स में लगे हैं वो सरकार से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को दो वर्ष का कर दीजिएगा। हो सकता है आपके समय में एक वर्ष और बच जाए। उसके बाद जब आप रेगुलर हो जाएंगे, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड में आपको दस हज़ार के आसपास तनख्वाह मिलेगी, रेगुलर हो जाएंगे तो बीस से पच्चीस हज़ार के आसपास मिलेगी, और जब आपको नया स्केल मिलेगा तो आपकी तनख्वाह में पाँच से सात हज़ार की और भी वृद्धि हो जाएगी। ये पुराने स्केलों की बात की जा रही है, जो नया पे कमीशन आएगा उसमें आपकी तनख्वाह और भी आगे बढ़ी हुई तनख्वाह आपको मिल सकती है यदि आप इस नौकरी को प्राप्त कर सकते हैं। प्रमोशन की बात करें, प्रमोशन के बारे में आपको बता दें तो यहाँ पे आप सबसे पहले लगेंगे JOA it, उसके बाद बनेंगे आप जूनियर असिस्टेंट, फिर सीनियर असिस्टेंट, फिर आप सुपरिंटेंडेंट बनेंगे, उसमें भी आप आगे और आप, आपकी प्रमोशन हो सकती है ग्रेड वन और ग्रेड टू। तो इस तरह से आपके पास देखिए एक ब्राइट करियर बनाने का मौका है और सत्रह सौ छप्पन वैकेंसीज कम नहीं होती है, लेकिन Elite Study प्लेटफॉर्म ये ऑब्जर्व करता है कि ये वैकेंसीज और भी बढ़ सकती है, हो सकता है ये आंकड़ा दो हज़ार प्लस का चला जाए। इससे पहले भी हमने इन वैकेंसीज से पहले भी वीडियो जारी किया था, उसके बीच में भी आपको बताया था और आज भी आपको बता रहे हैं। तो अब आप नौकरी कैसे प्राप्त करें और Elite Study प्लेटफॉर्म आपकी किस तरह से हेल्प करेगा। और देखिए जी, रिटन टेस्ट में आपने जाना है, सिलेबस की बात कर लेते हैं, उसमें आपको एक सौ सत्तर नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से एक सौ बीस मार्क्स का आपको क्या आएगा, कंप्यूटर्स आएगा। एक अपनी कलम लीजिए, एक वाइट पेपर लीजिए, आपको जहां भी आपके पास जो भी डायरी है जिसके ऊपर भी आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो उसको ले लीजिए, ठीक है जी, और आप हमारे प्लेटफॉर्म के साथ में जुड़ जाइए। पहले पन्ने पे आपने क्या करना है, नंबर वन लिखिए पहले, उसके आगे आपने नोट डाउन करना है कंप्यूटर साइंस लिख लीजिए जी, उसके बाद स्लैश लगाइए एप्लीकेशन लिख लीजिए, स्लैश लगाइए आईटी लिख लीजिए, एक और स्लैश लगाइए उसके साथ में आईटीईएस लिख लीजिए, एक और स्लैश लगाइए वहाँ पे आप आईपी लिख लीजिए, ठीक है जी, और क्लोज फुल स्टॉप लगा लीजिए। ये जो आपको मैंने शब्द बताए computer science, application, IT, ITES और आईपी, ये सिलेबस प्रिस्क्राइब्ड किया गया है Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा कि ये आपको एक सौ बीस प्रश्न इसमें से आएंगे। तो ये Elite Study टीम है, इसके द्वारा इसी के ऊपर पैंतालीस चैप्टर बनाए गए हैं। मतलब ये जो आप सिलेबस के कंटेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसके पैंतालीस चैप्टर हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और एक और बात का ध्यान रखिएगा, अब अपने उसी कॉलम में नंबर टू में जाइए, वहाँ पे लिखिए जी जीके, जी और के लिखिए, डैश लगाइए, उसके आगे लिख लीजिए एचपी नेशनल इंटरनेशनल। अगली लाइन में आइए, वहाँ पे लिखिए करंट अफेयर्स डैश, उसके आगे लिख लीजिए एचपी नेशनल और इंटरनेशनल। अगली लाइन में आइए, वहाँ पे लिखिए जीके जनरल नॉलेज, डैश लगाइए, उसके आगे लिखिए polity, history, economy, geography, उसके बाद आगे लिख लीजिए जनरल साइंस, इन्वायरमेंट, और इन्वायरमेंट के बाद आपदा प्रबंधन, महात्मा गांधी विशेषांक, इन सारी चीज़ों को वहाँ पे लिख लीजिए। उसके साथ में लॉजिक रीजनिंग भी कर लीजिए, ठीक है जी। सोशल साइंस भी लिख लीजिए एक और शब्द। अगले उसी में नेक्स्ट लाइन में जाइए, वहाँ पर लिख लीजिए इंग्लिश ग्रामर और हिंदी। और उसके आगे लिखना है पचास और ऊपर वाले लाइन में लिख लीजिए एक सौ बीस, नीचे टोटल लिखिए अच्छे से और एक सौ सत्तर नंबर। देखिए ये सिलेबस आपके पास होना चाहिए। ये सिलेबस आपको याद दिलाएगा आपको क्या पढ़ना है, किस तरफ आपको जाना है, क्योंकि ये सिलेबस हम लोगों ने नहीं बनाया है, ये उन लोगों ने बनाया है जिन लोगों ने इस पोस्ट के लिए उनको एलिजिबल लोग चाहिए। यदि हिमाचल प्रदेश में अच्छे JOA it लगाने हैं तो उसके लिए ये सिलेबस है जी, ठीक है। अब जो हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी, ये 170 मार्क्स में आप कैसे तैयारी करेंगे, 60 लेक्चर्स बनाए गए हैं, आपको परिचित करवा दें। Elite Study टीम की जो बुक है, जिस किताब का नाम है junior office assistant 2021, एक किताब है लेकिन चार परीक्षाओं में आपकी हेल्प करेगी। Computer operators, data entry operators, assistant programmer, इन चार एग्जाम्स के लिए ये किताब आपकी हेल्प करेगी। किताब में थ्योरी है उसके बारे में आपको बताएंगे, उसके बाद इसमें ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स है उसके बारे में बताएंगे, किस तरह से किताब दस हज़ार का क्वेश्चन बैंक लेकर आई है ये भी आपके साथ बताएंगे। इस किताब को आप परचेज कर सकते हैं, Elite Study co dot in website पे जाइएगा, वहाँ से आप ऑर्डर करेंगे, पे यू मनी के साथ में आपकी पेमेंट होगी, उसके बाद इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से किताब आपके घर पहुँच जाएगी। लेकिन यहाँ पे आपको कोचिंग निःशुल्क में करवाई जाएगी, किसी तरह का कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिया जाएगा। देखिए रिटर्न आपके लिए क्यों ज़रूरी है, हम आपको ये कहते हैं कि आपको रिटर्न में दिया आपने अच्छा कर दिया तो आपने बहुत अच्छा कर दिया, क्योंकि आपको नौकरी चाहिए हिमाचल प्रदेश में, तो आप अच्छे से नौकरी लेने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी बन जाती है। देखिए रिटर्न के ही मार्क्स आपके लिए सर्वोपरि होंगे। उसके बाद आपको जाना है टाइपिंग टेस्ट में। टाइपिंग टेस्ट का मतलब है कि यदि आपको इंग्लिश में तीस वर्ड आप एक मिनट में कर लेते हैं, दस मिनट आपको टाइपिंग करनी है, तीन सौ वर्ड आप सही कर लेते हैं, आप टाइपिंग आपका क्वालिफाई हो गया। यदि आप इंग्लिश में नहीं आती, आपको हिंदी में आती, दोनों में से कोई एक आनी चाहिए। हिंदी में आती है तो आपको पच्चीस वर्ड पर मिनट करने आपका काम हो गया। ये मार्क्स आपके कहीं भी नहीं जुड़ेंगे, किसी भी तरह का कोई भी मार्क्स आपको यहाँ से नहीं मिलेगा। इवेल्युएशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपको पता है हिमाचल प्रदेश में क्लास थ्री और फोर्थ के लिए इंटरव्यू खत्म कर दी गई है। कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने होते हैं और डॉक्यूमेंट्स आपने बनाने हैं, उसके आधार पर आपके मार्क्स आपको दिए जाएंगे पंद्रह मार्क्स के, ठीक है जी। और उसके बाद आपका यहाँ आप यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका रिटर्न है उसके आधार पे और आपके इवेल्युएशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स के मार्क्स जुड़ेंगे और आपकी फाइनल मेरिट मिलेगी और उसके बाद आपकी जॉब लगेगी, ठीक है जी। तो एक सौ सत्तर नंबर पे आपको अच्छे से ध्यान देना है। और देखिए सबसे बड़ी गलती जो क्या करते हैं आज के बच्चे, मैं आपको बता दूं, कंप्यूटर पढ़ेंगे, कंप्यूटर कंप्यूटर कंप्यूटर्स पढ़ लेंगे। हो सकता है कंप्यूटर्स इतना बेसिक आ जाए, यहाँ पे जो सिलेबस प्रिस्क्राइब किया गया है ये बहुत ही लोअर विंग का सिलेबस है, लेकिन इसके कंटेंट्स को यदि हम आगे एक्सप्लोर करेंगे तो बहुत बड़ा बन जाएगा। लेकिन हम इस तरह से अध्ययन करेंगे, बेसिक से चलेंगे और एडवांस तक जहाँ तक को JOA it के लिए पहुँच सकता है वहाँ तक पहुँचने का प्रयास करेंगे।
लेकिन आप इन 50 नंबरों के ऊपर अपनी निगाह रखिएगा। जो इस 50 नंबर में से अच्छा स्कोर करेगा वो डेफिनेटली मेरिट में आएगा। इसीलिए आपको मैंने अच्छे से लिखवा दिया जो सिलेबस के कंटेंट्स है, अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। और यहाँ पर भी आपको अपनी निगाहें रखनी है। Elite Study टीम के द्वारा ही सुबह छः बजे एक वीडियो उपलब्ध करवाया जाता है, उसे सुन लीजिए, current affairs का काफ़ी हेल्प करेगा। एक एक प्रश्न के लिए आपको संघर्ष करना होगा, तभी आपको सफलता मिलेगी। तो ये हो गया जी सिलेबस। और स्ट्रेटजी आपकी जितनी मजबूत होगी, हम तो आपको ये कहते हैं कि इतनी प्लानिंग कीजिए, इतनी प्लानिंग कीजिए जितना आपके पास समय है कि ताकि आपको कोई रोक ही ना पाए, क्योंकि सत्रह सौ छप्पन पद बहुत ज़्यादा होते हैं। शायद आने वाले समय में इतनी बड़ी रिक्रूटमेंट देखने को ना मिले। गोल्डन अपॉर्चुनिटी लीजिए, अपने जीवन का जितना भी आपका महत्वपूर्ण समय है लगा दीजिए। यदि आपको नौकरी की आवश्यकता है, नौकरी की आवश्यकता नहीं है तो आप और भी काम कर सकते हैं। यदि आपको लगता है कि हमारे बस की बात नहीं है तो आपके पास और भी बहुत से विकल्प होंगे, अच्छे से कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप JOA it बन के ही आप सर्वोपरि बन जाएंगे, जो भी आपको बेहतर लगता है उस विकल्प के साथ आप आगे बढ़ सकते हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर्स के लिए भी जो आपको बताई थी बुक वो आपकी हेल्प करेगी। यहाँ पे देखिए हम आगे चलते हैं अब यहाँ पर कि जो साठ लेक्चर्स हमारी टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है उसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। ये कंप्यूटर है क्या, इसकी परिभाषाएं क्या है, क्या इसकी आवश्यकता है, लिटरेसी की जरूरत क्या पड़ी, क्यों इसने पूरी दुनिया में अपना इतना जज्बा बना लिया आज की डेट में, IT क्या है, पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर्स क्या है, करैक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर्स क्या है, कंप्यूटर की जनरेशन्स क्या है, किस तरह से हमारे सामने है, कौन सी टेक्नोलॉजी वहाँ पे थी, क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर्स क्या है, कौन कौन से उसके पार्ट्स है। उसके बाद देखिए हम इसको हल्के से पढ़ेंगे, कोई बहुत बड़ी थ्योरी लेके नहीं पढ़ेंगे। उसके बाद समरी पढ़ेंगे, चैप्टर में क्या समरी निकलती है, क्योंकि समरी से प्रश्न बनते हैं, पूरे चैप्टर को हम वहीं पे समराइज कर लेंगे। उसके बाद देखिए एब्रीविएशंस भी आती है परीक्षा में, एब्रीविएशन के ऊपर एक क्विक रिवीजन करेंगे। चैप्टर नंबर एक की बात की जा रही है अभी। उसके बाद देखेंगे कौन कौन से सिंगल लाइनर प्रश्न बन रहे हैं जो कि मुझे याद रखने हैं, जो कि इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट कंक्लूजन हो सकता है। उसके बाद हमें एक एमसीक्यू टेस्ट लगाना है यहाँ पे एक ही चैप्टर का, ताकि चैप्टर पक्का हो जाए जी। विधि बहुत ही ये कहा जा सकता है कि काफ़ी प्रैक्टिकली विधि है, इस विधि से चलेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। अब आप आगे आगे देखते चलिए कौन सा टॉपिक यहाँ पे छूटा है, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि किताब कितनी महत्वपूर्ण है और Elite Study टीम जो आपको पढ़ाने जा रही है उसमें क्या-क्या पढ़ाने जा रही है। और निःशुल्क में है, बस आपको वीडियो को शेयर करना होगा। वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो हमारे पास एक और विकल्प होता है, हम यहीं पे आपको ज्वाइन का बटन देंगे, फीस रख लेंगे इसकी कुछ ना कुछ, क्योंकि Elite Study प्लेटफॉर्म की टीम को भी थोड़े से धन की जरूरत होती है इस प्लेटफॉर्म को अच्छे से स्मूथली से रन करने के लिए, काम चल पड़ेगा जी। चैप्टर नंबर सेकंड पे आइए, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर्स पढ़ेंगे, सेम स्ट्रक्चर्स रहेगा। आपको एक पेज का पहले मैं थ्योरी यहाँ पे बता दूं किस तरह के चैप्टर्स के अंदर आपको थ्योरी मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत लंबी लंबी थ्योरीज मिल जाएगी और आपका जीवन ही उसमें निकल गया पठन में ही, तो भी फायदा नहीं होने वाला। देखिए इस तरह से हल्का हल्का जो काम की बात है, यदि हम इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर की बात करें, कंप्यूटर शब्द क्या है, कहाँ से आया, क्या उसका अर्थ है, आपसे पूछा जाएगा जी। ठीक है, परिभाषाएं आपको आनी चाहिए कंप्यूटर्स की। हमने यहाँ पे सात आठ दस परिभाषाएं ले ली, कोई एक आध याद रख लेना जो कि आपको अच्छी लगी। कंप्यूटर है क्या, देखिए लिटरेसी में भी बिल्कुल इस तरह का कंटेंट्स लिया गया है। पार्ट्स ऑफ सीपीयू में देखिए क्या लिया गया, ये आपको पूरी किताब में स्ट्रक्चर ऑफ द इसमें ऐसा ही मिलेगा, जो हम पढ़ेंगे वो ऐसे ही पढ़ेंगे। सीपीयू क्या है, देखिए आपको क्या लंबी कहानी इसके लिए करनी है। ठीक है जी, सीपीयू की एब्रीवेशन आपको नीचे मिल जाएगी एब्रीवेशन सेक्शन में। ये क्या होता है, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर्स होता है, आपको इतना याद रखना है जी। और मॉनिटर्स क्या होता है, जहाँ पे कुछ डिस्प्ले देखने को आपको मिलता है, ठीक है जी। तो वहाँ पे आपको याद रखना है कि क्या करता है, आउटपुट डिवाइसेज या इनपुट डिवाइसेज का रिजल्ट शो करता है। देखिए इस तरह से नीचे आपको देखिए, अब यहाँ पे हमें साइंस और टेक्नोलॉजी यूजेज ऑफ कंप्यूटर्स की बात करें, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में यूज़ कहाँ कहाँ यूज, आपसे पूछा था कहाँ पे यूज़ नहीं हो सकता, आपको one of the following is not correct answer, आपको इस तरह से करना पड़े। इनको थ्योरी में लाने की जरूरत ही नहीं है, जरूरत पर तब आपको ये लिखते ट्रांसपोर्टेशन में यूज़ होता है जी, आ, हम उधर बुकिंग में यूज़ होता है, तो ये तो हम अंडरस्टैंड छोटी छोटी बातें मेरे ख्याल से आपको आती होगी। वैसे उसी तरह से देखिए आप यहाँ पे करेक्टरिस्टिक्स को भी हमने एक एक लाइन में ही लिया है, आपको बस पॉइंट टू पॉइंट रिमेंबर रखने, क्योंकि आपको एमसीक्यू में से उत्तर वहाँ पे छांटने होंगे। आप ये भी देख लीजिए, एक टेबल देखिए यहाँ पे, हाँ, कंप्यूटर प्रोसेसर हिस्ट्री, ये कब कब ये प्रोसेसर्स बने, यहाँ से जी प्रश्न आपको आएगा ही आएगा। देखिए हमने इसकी थ्योरी को बिल्कुल संक्षिप्त कर दिया है, चार लाइनों में ले आया। आपने थोड़ी उसमें रिसर्च करनी है, आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है, कौन सा एग्जाम क्वालिफाई करना है जो आपको बताया जी यहाँ पे। तो आप देख लीजिए इस तरह से देखिए आप इसको बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं, बड़े आसानी से मेमोराइज कर सकते हैं, पूरी की पूरी किताब इसी तरह से लिखी गई है। उसके बाद आप यहाँ पे देख लीजिए किस तरह से यहाँ पे ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स को लिया गया, पूरी की पूरी किताब इसी तरह से। अब आपको बता दें साठ लेक्चर्स में आप क्या पढ़ेंगे और आपको कौन कौन सी किताबें अपने साथ रखनी होगी, ये भी आपको वीडियो के अंत में बताएंगे। नंबर सिस्टम की बात कर लें जी, नंबर सिस्टम में से तो प्रश्न आपको आएंगे, एस के आई सेवन क्या है, क्यों इन कन्वर्जेंस की जरूरत पड़ी, एस के आई एट क्या है, लेटेस्ट चीज़ें क्या है, सारा इसमें हम पढ़ेंगे। बुलियन एल्जिब्रा है, लॉजिक सर्किट्स है, प्रोसेसर एंड मेमोरीज है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस है, ठीक है जी, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम, इसमें लाइनक्स यूनिक्स को भी हम अच्छे से पढ़ेंगे, एंड्रॉइड के बारे में पढ़ेंगे, मोबाइल फ़ोन के ऊपर किस तरह से एंड्रॉइड कितना पावरफुल ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। आगे देखिए कंप्यूटर लैंग्वेज के बारे में पढ़ेंगे, यहाँ से तो बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज क्या है, लो लेवल लैंग्वेज क्या है, मशीन लैंग्वेज देखिए किस तरह से पहले काम होता होगा जो कि मशीन लैंग्वेज थी, नाम देखिए मशीन जिसको मशीन समझती हो, तो कंप्यूटर तो उसी में बात समझता है। आजकल तो हम बड़े इजीली काम करते हैं, आप सी को ले लीजिए, सी प्लस प्लस एटसेट्रा जो हमारी हाई लेवल लैंग्वेज है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। उसके आगे सिस्टम इंप्लीमेंटेशन एंड ऑपरेशन के बारे में अध्ययन करेंगे, open source software and business computing के बारे में पढ़ेंगे, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स आते हैं, ठीक है जी। ये सिलेबस वैसे ही बनाया गया जो चार शब्द आपको याद रखने हैं अपने दिमाग में हमेशा, एक कंप्यूटर साइंस, एप्लीकेशन, उसके बाद आईटी, उसके बाद आईटीएस और आईपी। देखिए ये सारा का सारा सिलेबस नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के जो बच्चे पढ़ते हैं उसका सिलेबस है, लेकिन हमने इसके एडवांसमेंट में हम आगे चले गए हैं, हम वहीं पर नहीं रुके क्योंकि हमें पता है पेपर कॉम्प्लिकेटेड आ गया तो आप लोग क्या करेंगे, ठीक है जी। सिस्टम इंप्लीमेंटेशन एंड ऑपरेशन के बारे में पढ़ेंगे, सिस्टम किस तरह से इंप्लीमेंट होते हैं, ये एसडीएलसी क्या है जिसे कहा जाता है सिस्टम डेवलपमेंट की जो प्रोसेस है वो किस तरह से बनती है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कौन कौन से है, कौन कौन से सॉफ्टवेयर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलते हैं, डाटाबेस के बारे में पढ़ेंगे, डाटा क्या है, डाटाबेस क्या है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या है, रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या है, कौन कौन सी लैंग्वेज है जिनमें डाटाबेस बनते हैं, कंप्लीट अध्ययन यहाँ पे हम करेंगे। डाटा कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे, केबल्स के बारे में पढ़ेंगे, मॉडम, ब्रिजेस, गेटवे, राउटर ये क्या है इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। कंप्यूटर नेटवर्क्स के बारे में पढ़ेंगे, टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल्स क्या है, उसके बाद लैन वैन मैन ये तो आपने सबने पढ़े होंगे, हम यहाँ पे फिर से इसका क्विक रिवीजन करेंगे, ठीक है जी। उसके बाद आगे पढ़ेंगे इंटरनेट क्या है, किस तरह से इंटरनेट बना था, डब्ल्यू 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 क्या है, करैक्टरिस्टिक्स ऑफ इंटरनेट क्या है, स्टैंडर्डाइजेशन किस तरह से कंप्यूटर्स काम, ये इंटरनेट काम करता है, कितनी बड़ी आज की डेट में आवश्यकता हमें पड़ चुकी है। मल्टीमीडिया एंटरटेनमेंट के बहुत से सोर्सेज इंटरनेट पे है, कंप्लीट अध्ययन करेंगे। प्लस टू की किताब में जो एचपी बोर्ड से एफिलिएटेड बुक्स है वहाँ पर भी ये चैप्टर्स दिए गए हैं। सोशल मीडिया, सोशल मीडिया किस तरह से ह्यूमंस को इफेक्ट करती है, क्या उसकी हमारी लाइफ में इंपॉर्टेंस है, ई कॉमर्स क्या है, आजकल किस तरह से दुनिया का तो सबसे रिचेस्ट आदमी हो ई कॉमर्स वेबसाइट का ऑनर्स है। यहाँ से भी हमने बहुत ही नवीनतम जानकारियाँ संग्रहित करने का प्रयास किया है। अठारह नंबर लेक्चर में हम पढ़ेंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इवैल्यूएशन के बारे में पढ़ेंगे, डेस्कटॉप पब्लिशिंग के बारे में पढ़ेंगे चैप्टर नंबर उन्नीस में कि ये डीटीपी क्या है, कौन कौन से सॉफ्टवेयर इसके अंदर आते हैं, फोटोशॉप क्या है, पेज मेकर क्या है, कॉल ड्रॉस क्या है, ये सारा हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। देखिए उसके बाद आईटी एक्ट, इंफॉर्मेशन एक्ट 2000 में सरकार ने बनाया, वो क्यों बनाया, क्या उसकी आवश्यकता पड़ी, कितनी महत्वपूर्ण यहाँ पे हम जानकारियाँ पढ़ेंगे, उसको अमेंडमेंट किया गया, छः में किया गया, तेरह में किया गया, एटसेट्रा क्या क्या है। भारत सरकार के द्वारा साइबर क्राइम के ऊपर कौन कौन से नियम बनाए गए हैं, कॉपीराइट बिल क्या है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या है, राइट्स इशूज़ क्या है, summary abbreviation single line MCQ तो हमारे चैप्टर के अंत में पढ़ते ही है। Ministry of electronics and information technology government of India के बारे में पढ़ेंगे। आईटी और आईटीएस जो शब्द आगे जी आपने पहले सिलेबस में देखे थे, दोनों के बारे में पढ़ेंगे। ये है क्या आईटी और आईटीएस क्या, क्यों उन शब्दों को जोड़ना पड़ा, क्या इसमें डिफरेंस है दोनों में, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं बाईस नंबर में जी। तेईस नंबर में ICT information and communication technology के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद एडवांस कंप्यूटर आर्किटेक्चर, एडवांस आजकल कंप्यूटर का आर्किटेक्चर किस तरह का हो गया उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद देखिए जी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस के बारे में जो चार बहुत ही पॉपुलर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के, इनके बारे में पढ़ेंगे और यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। और इसमें देखिए हम कंप्लीट अध्ययन करेंगे। किताब के अंदर भी आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती है। जैसे आप होम मेनू के ऊपर है, कौन कौन से मेनूज है वहाँ पे आपसे पूछ लिया जाता है कि मेल मर्ज कौन से मेनूज के अंदर होता है जी, ठीक है। आपने रन करना है पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन, कौन से शॉर्टकट की आप वहाँ पर प्रेस करेंगे, सारी जानकारियाँ आपको किताब में भी और यहाँ पर देखिए हम लेक्चर नंबर पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस में चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं। उसके बाद एच टी एम एल के बिना तो हम संपन्न हो ही नहीं सकते, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज उसके बारे में पढ़ेंगे। और उसके साथ देखिए थोड़ा सा आगे जाएंगे, एक्स एम एल हो गया, एच टी एम एल हो गया, ई एस पी हो गया, बी बी स्क्रिप्ट हो गया, जावा स्क्रिप्ट हो गया, सी एस एस है, PHP है, वेब सर्वर है, ये सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन टू सी और सी प्लस प्लस के बारे में हम अध्ययन करेंगे तीस और इकतीस नंबर चैप्टर में। उसके बाद पॉपुलर कंप्यूटर की लैंग्वेज कौन कौन सी है जिन्होंने आज की डेट में पूरी दुनिया को डिजिटलाइजेशन में इतना ईजी कर दिया है ह्यूमंस की लाइफ को, कौन कौन सी लैंग्वेज उसके बारे में पढ़ें। फिर कंप्यूटर ग्राफिक्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि काफ़ी पॉपुलर कंसेप्ट है आज की डेट में। एम्बेडेड सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, ये एम्बेडेड सिस्टम होता क्या है, माइक्रो प्रोसेसर्स क्या है, टाइमनेस क्या है, या यहाँ पे हम बात करेंगे रियल टाइम सिस्टम क्या है, माइक्रो कंट्रोलर्स क्या है, इसके बारे में पढ़ेंगे। बहुत संक्षिप्त में पढ़ेंगे लेकिन पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। मोबाइल कंप्यूटिंग, कौन कौन से मोबाइल के लिए हार्डवेयर की आवश्यकता है, किस तरह से मोबाइल टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, सारा कंप्लीट अध्ययन हम यहाँ पे करेंगे। पॉपुलर मोबाइल प्रोसेसर के बारे में भी पढ़ेंगे, वायरलेस कम्युनिकेशन के बारे में अध्ययन करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे यदि हम बात करें पैंतीस तक एक स्ट्रक्चर आपके पास खड़ा हो गया, कोई भी टॉपिक यहाँ पे नहीं छोड़ा गया है, ठीक है जी। उसके बाद इंपॉर्टेंट फैक्ट्स टू रिमेंबर, देखिए बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे पॉपुलर कंपनीज है, उनके फाउंडर्स कौन है, पॉपुलर एप्लीकेशंस है, हमारी सरकार के द्वारा कितने सारे डिजिटल इंडिया के अंतर्गत कितने सारे ऐप लॉन्च किए गए। कोरोना काल में तो एप्लीकेशन, इतनी एप्लीकेशंस नवीनतम लॉन्च की गई है जिनके बारे में आप सोच ही नहीं सकते, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। उसके बाद ईयर्स एंड इन इवेंट्स, कौन कौन से वर्ष में कौन कौन से इवेंट्स, वो कंप्यूटर का पूरा का पूरा जहाँ से कंप्यूटर का जन्म होता चार्ल्स बेबेज से, उससे पहले चलेंगे हम वैक्स से चलेंगे, चाइना में एक डिवाइस बनाया गया था उसको पकड़ेंगे और आपको यहाँ पे ले आएंगे आज की डेट में, जहाँ जिसमें हम जीरे एआई में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसके जीवन में अब जो जीरे है उसके बारे में यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है जी। और उसके बाद आगे इन्वेंटर एंड इन्वेंशन है, कंप्यूटर में कौन कौन सी इन्वेंशंस हुई है। फिर देखिए पॉपुलर लैंग्वेज के बारे में पढ़ेंगे, founders important, single line etcetera पूरा कंप्लीट करेंगे। चैप्टर नंबर छत्तीस आपके पास आपको क्विक फैक्ट्स और रिमेंबर थिंग्स वहाँ पे अवेलेबल करवाएगा। देखिए आगे क्या किया, इस किताब को बहुत ही सोच समझ के बनाया गया। उसके बाद क्या किया गया है, जो भारत में विभिन्न तरह की प्रतिष्ठित एग्जामिनेशंस होती है, ऐसी एग्जामिनेशंस जो कि कंप्यूटर से संबंधित वहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं। हमारी टीम ने क्या किया जी, वैसे भी आपको लाखों प्रश्न मिल जाएंगे, हमारी टीम ने उन सारी किताबों का अध्ययन किया और उसमें से जो हमें महत्वपूर्ण प्रश्न लगे उन्हें एनालाइज किया गया और उन्हें डिफाइन किया गया, दोबारा से इन्हें यहाँ पर लाया गया आप लोगों के लिए, जो कि JOA it के पैटर्न के लिए अनुसार सही बैठ सके। तो ऐसे प्रश्नों का आपको यहाँ पर संग्रह मिलेगा। तैंतीस पेज का ये संग्रह है, दो सौ छह से लेकर दो सौ उनतालीस पेज का ये संग्रह है। और यहाँ पे आपको एक आपके दिमाग में एक ओवरविजन बन जाएगा कि इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते हैं। सिंपल प्रश्न है, कोई ज़्यादा टफ इसमें, क्योंकि हमारा जो पैटर्न है, सिलेबस हमारे पास हमारे दिमाग में है। हमें कंप्यूटर साइंस के ऊपर जाना है, एप्लीकेशन के ऊपर जाना है, आईटी के ऊपर जाना है, आईटीएस के ऊपर जाना है, आईपी के ऊपर जाना है, इससे बाहर हमने नहीं जाना है क्योंकि एक सौ बीस नंबर हमें यहीं से आने हैं। उसके बाद देखिए राष्ट्रीय स्तर पे यदि हम बात करें तो एनटीए नेट की परीक्षा होती है, वहाँ पे कंप्यूटर के बेसिक से प्रश्न पूछे जाते हैं, उनका सिलेबस में ही बेसिक है, लेकिन इतने गजब के प्रश्न होते हैं, आप इन प्रश्नों को एक बार पढ़ेंगे तो आपको लग जाएगा पता कि ऐसा भी प्रश्न बनता है जी, ठीक है। पूछ लेंगे आपसे कि इस सीडीज में या हार्ड डिस्क में सेक्टर्स होते हो किस तरह से काम करते हैं, बड़ा सिंपल सा प्रश्न है, बेसिक सा प्रश्न है, नहीं पढ़ा होगा तो बहुत बड़ा बन जाता। तो यहाँ पर हम आप लोगों के लिए भी लेकर आए हैं।
उसके बाद ही हो सकता है कुछ आपके एमसीक्यू छूट गए हो, तो मिसलेनियस एमसीक्यू नाम से एक चैप्टर डाला गया, उनतीस नंबर चैप्टर, ये उनतालीस नंबर लेक्चर में हम ये पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पे सीरीज में। यहाँ पे आपको मिसलेनियस एमसीक्यू के बारे में पढ़ाएंगे। चालीस नंबर में इंपॉर्टेंट सिंगल लाइनर क्वेश्चन। अब देखिए हम फिर से सिंगल लाइनर पढ़ेंगे जो हमें इंपॉर्टेंट्स लगेंगे। जब आप इन सारी चीज़ों को पढ़ लेंगे तो आपके दिमाग में कि नहीं नहीं यार ये तो बड़े नए प्रश्न है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। उसके बाद आपको ले चलेंगे जी ओल्ड क्वेश्चन पेपर जो JOA it की परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इससे यहाँ पे देखिए छः प्रश्न पत्र हमारी टीम के द्वारा लिए गए हैं, जो कि वेरियस जैसे अकाउंट्स का बात करें, JOA it जो Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा आयोजित किया जाता है, या एचआरटीसी में हुआ था, एचपीयू में हुआ था, ये सारे के सारे यहाँ पे लिए गए। इनका आप लोग अध्ययन करेंगे, बहुत से प्रश्न यहाँ से रिपीट भी होते हैं जी, ठीक है जी। उसके बाद आपको ले चलेंगे कंप्यूटर ऑपरेटर्स के ऊपर, और यहाँ पे दो हज़ार पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, सबसे बड़ी बात हम पढ़ेंगे कंप्यूटर ऑपरेटर एग्जामिनेशन जो दस अक्टूबर दो हज़ार बीस को परीक्षा हुई थी, उसके प्रश्न भी यहाँ पे डिस्कस यहाँ पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं, किताब में भी अवेलेबल है। फोर्टी नंबर थ्री चैप्टर में आ जाइए, ओल्ड क्वेश्चन पेपर से जो असिस्टेंट प्रोग्रामर की परीक्षा हुई है या डाटा एंट्री ऑपरेटर्स की या फोर इन वन का ये बुक जो काम करती है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे जी लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल Current Affairs कौन है, टेक्नोलॉजी के लेटेस्ट Current Affairs तो होते होंगे ना कुछ तो कुछ कोई नहीं, अभी लेटेस्ट प्रोसेसर कौन सा आ गया या किसी डबल I T ने हमारे कौन सा रिसर्च कर दिया। मंडी की बात करते हैं, मंडी में कितनी सारी हमारी अभी देखेंगे आप नवीनतम वहाँ पर टेक्नोलॉजीज के माध्यम से बहुत सी इन्वेंशंस किए गए, सारी चीज़ें पढ़ेंगे। और देखिए ये ये जो सिलेबस है आप यहाँ पे देखिए कोई भी चीज़ आपको ऐसी नहीं मिलेगी जो आपको यहाँ पे छूटी गई, छोड़ दी गई होगी सिलेबस में। हर चीज़ को यहाँ पे कवरअप किया गया है, नोट्स की फॉर्म में है, सारा का सारा है। तो इसे हम अच्छे से साठ लेक्चर के माध्यम से पढ़ेंगे। किताब को अपने पास रखना है कि ये किताब आपके हाथ में होगी तो बड़े आसानी से आप इस पूरी के पूरी किताब को साठ लेक्चर के माध्यम से समझ पाएंगे, क्योंकि देखिए नोट्स बनाने में आपका बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा और ऐसा भी संभव नहीं है कि आपको एक एक लाइन ही हम यहाँ से करवा दें, किताब आपके पास होगी तो कुछ आप कर लेंगे, कमेंट सेक्शन में आपकी कमेंट्स आएगी, तो सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से होने वाली है। उसके बाद देख लीजिए जी, ये जो पचास नंबर आपको बताया थे जनरल नॉलेज वाले, बहुत महत्वपूर्ण है जी, आपका जीवन यही बदलेंगे। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे भारतीय राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था और इतिहास का प्राचीन पढ़ेंगे। प्राचीन इतिहास में क्या क्या होता था, मध्यकालीन में किस तरह के परिवर्तन हुआ और क्या क्या मध्यकालीन इतिहास ने हमें सिखाया, और आधुनिक इतिहास के बारे में अध्ययन करेंगे। भारत का भूगोल और विश्व के भूगोल के बारे में पढ़ेंगे, सामान्य विज्ञान पढ़ेंगे, पर्यावरण और पारिस्थितिकी पढ़ेंगे और वन सर्वेक्षण रिपोर्ट पढ़ेंगे वर्ष दो हज़ार उन्नीस की। महात्मा गांधी विशेषांक से हर परीक्षा में एक से दो प्रश्न पूछे जाते हैं, वो भी पढ़ेंगे। आपदा प्रबंधन पढ़ेंगे, हिमाचल प्रदेश के Current Affairs पढ़ेंगे, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs पढ़ेंगे, हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान पढ़ेंगे, ग्रामर पढ़ेंगे, इंग्लिश में पढ़ेंगे, हिंदी में पढ़ेंगे और लास्ट में दो मॉक टेस्ट भी लगाएंगे और ये साठ लेक्चर्स आपके कंप्लीट हो जाएंगे। और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं। दस मॉक टेस्ट हमारी टीम तब तक तैयार करेगी और वो भी आपको वेबसाइट के माध्यम से मिल जाएंगे, वो आपको पढ़ने हैं। तो यहाँ पे एक बार ओवरव्यू कर लीजिए, कुछ इस तरह की अध्ययन सामग्री होगी जिसमें से हम एक एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे, बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे और हमारी कोशिश ये होगी कि आपको जॉब मिले हिमाचल प्रदेश सरकार में। लेकिन आपको भी अपना प्रॉमिस याद रखना है, वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में भेजना है। यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे पूरा का पूरा आपको ओवरव्यू करवाया जा रहा है किस तरह के प्रश्न हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। इसकी जो जीके वाला पोर्शन है उसमें भी आपको कोई लंबी चौड़ी कहानियाँ नहीं है, आपको क्वेश्चन मिलेगा, प्रश्न मिलेगा। जिस तरह का एक स्ट्रक्चर यहाँ पे तैयार किया गया है ये आप लोग नीचे तक देख पा रहे हैं। ग्रामर्स में भी सेम वही पैटर्न फॉलो किया गया है, इंग्लिश की बात करें चाहे हिंदी की बात करें, जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। Elite Study प्लेटफॉर्म की और भी बहुत सी बुक्स आती है, तो उसके लिए भी आप वेबसाइट को विजिट कीजिए। ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, निश्चिंत रहिए आप लोग। जो बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ में जैसे पे you money है, उनका पेमेंट का जो सिस्टम रहता है हमारे वेबसाइट के साथ में उसी को अटैच किया गया है। और किताबें भेजने की विधि भी हमारी काफ़ी सिंपल है और सरल है और सस्ती है और टिकाऊ है। देखिए, इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से किताबें भेजी जाती है। बहुत मिनिमम, सबसे कम जो कुरियर चार्ज, जो उनके चार्जेज रहते हैं पोस्ट के, वही रहते हैं। आजकल वो फुली हाईटेक हो चुका है। जैसे आपका ऑर्डर हमारे पास आता है, हमारी टीम उससे डिस्पैच करती है और किताब आपका आपके फ़ोन पे मैसेज आ जाता है कि आपकी किताब यहाँ पर, और आप अपने नज़दीकी पोस्टमैन के माध्यम से किताब घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास समय नहीं है, आपके आपने जो समय और एनर्जी है ये आपने बुक्स में पढ़ने पढ़ाई में लगानी है जी। यहाँ पे विभिन्न तरह के डीलर्स हैं, इनके पास भी हमारी किताब अवेलेबल होने वाली है कुछ ही दिनों में। यहाँ से भी आप किताबें परचेज कर सकते हैं, लेकिन पहले कॉल कर लीजिएगा। यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट रख लीजिए, जिस भी जिले से आप संबंध रखते हैं। अभी तक इन्हीं डीलर्स के पास किताबें उपलब्ध है। आने वाले समय में कोशिश करेंगे कि आपके नज़दीक भी किताबें पहुँचा दी जाए। उसके लिए आप अपने नज़दीकी शॉपकीपर्स को कह सकते हैं कि Elite Study प्लेटफॉर्म की वेबसाइट पर जाइएगा, वहाँ पर डीलर इंक्वायरी कीजिए और किताबें उनके पास भी पहुँचा दी जाएगी। तो देखिए, ये सारा है हमारे पास जो हमारी अध्ययन की विधि है, आपको सारा हमने इंट्रोड्यूस करवा दिया। कमेंट सेक्शन में जाइए, जल्दी से टाइमिंग बताइए कौन सी टाइमिंग में आपने पढ़ना है हमारे साथ में। आपको वीडियो मिलेगा, अच्छे से मिलेगा। कमेंट सेक्शन में अपना भरपूर योगदान आपने देना है आ, और ये किताब को अच्छे से पढ़ लीजिएगा हर पल, और इसका हम एक एक टॉपिक को यहाँ पे कवर अप करेंगे। और एक आपको सबसे काम की चीज़ अब बता दें, जिसकी गलती मत करना, यदि वो गलती करेंगे तो आपको ट्रबल में डाल सकती है। ये Elite Study टीम की कड़ी मेहनत करने के बाद इस किताब को बनाया गया है। और ये इस किताब का देखिए विधि की घोषणाएं है, लीगल अनाउंसमेंट आपके साथ की जा रही है। ये पूरा का पूरा इस किताब का जो अध्ययन सामग्री है इसे प्रोडक्ट किया गया है कॉपीराइट के अधीन। यदि आप यहाँ से किसी भी तरह का कोई पब्लिशर, राइटर्स और Elite Study प्लेटफॉर्म की जो आ, मान्यताएं हैं, जो उनके नियम हैं, उसके विरुद्ध यदि आप इस किताब को शेयर करते हैं तो आपके खिलाफ कॉपीराइट एक्ट के अधीन कार्रवाई होगी, जो कि आपको ट्रबल में डाल सकती है। तो आप कृपया करके इस तरह का कोई भी गैर कानूनी काम मत कीजिएगा जो कि आपको ट्रबल में डाल दें। आप ध्यान से सुन लीजिएगा जो वर्ष इस पुस्तक के प्रकाशन के किसी भी अंश का प्रकाशन अथवा उपयोग, प्रतिलिपिकरण या ऐसे यंत्र में भंडारण जिससे इसे पुनः प्राप्त किया जा सकता सकता हो या स्थानांतरण किसी भी रूप से या किसी भी विधि से इलेक्ट्रॉनिक, यांत्रिक फोटो प्रतिलिपि, रिकॉर्डिंग या किसी अन्य प्रकार से प्रकाशन की अनुमति के बिना नहीं किया जा सकता। ठीक है जी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और आप लोगों का प्यार हमें मिलता रहेगा। अपने फ्रेंड सर्कल में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, तभी आपको ये अध्ययन सामग्री दस चार प्लस प्लस का जो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे ये आपको मिल पाएगा। किताब परचेज नहीं की है तो वेबसाइट पर जाइएगा, परचेज करके रख लीजिएगा और जल्दी भी मत कीजिएगा। अभी हम तो आपको ये भी कहते हैं, हमारा अगला लेक्चर सुन लीजिएगा जिसमें हम आपको लेक्चर नंबर वन लेकर आएंगे, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स। लग जाएगा आपको पता है इसमें क्या क्या है, अच्छा लगेगा तो लीजिएगा, कोई जल्दी मत कीजिएगा, ठीक है जी। लेकिन आपको अच्छे से पढ़ना है और हिमाचल प्रदेश सरकार में नौकरी लेनी है, यही हमारी आप लोगों से मनोकामना रहेगी हमारी टीम की, और हम आपको यही आशा करेंगे कि आप लोग अच्छे से लगे और सतारह सौ छप्पन से ज़्यादा कहीं दो हज़ार लोगों को रोजगार मिले, इसमें वैकेंसीज इंक्रीज हो। इसी सोच को चरितार्थ करने के लिए मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक आप शेयर कीजिए। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.